प्याज दी गल करांगे प्याज हर एक सब जीदे विच पेंदा है कच्छा भी असी सलादे तोरते खाने आज ओस दे बारे गल बात करांगे एदे बैनेफिट की है वो शाय तो नहीं पता होगे यह समझलों भी एंटी ऑक्सिडेंट है यह तो अनू कैंसर तो बचाएगा तो कि थकावट रहन दिया जलन रहन दिया पैरांच अग निकल दी रहन दिया डाइबटिक पेशेंट रही था क्रांबान कमाल दी चीज है प्याज जड़े भी लोग के प्याज खांदे तुसी देख्यों ना नू छेती-छेती बुमारिया नहीं पिंपल निकल दे ब्लड जड़ा हेगा साफ रहन देख बीरज उन्हों गड़ा करदे प्याज ब्लड प्याज जर्ण हैगा एनू तामसिक क्या गया उगर क्या क्या ब्लेन वाला इंसान हमेशा जड़ा हेगा चुस्ती रहोगी पूर्तीला रहोगा और दमाग भी ओदा तेज रहोगा रखाइए ट परदेंगी तरह एक चमचा ओ एक चमचा दहीं मैश करके बालां दिया जड़ा तक लाओ मैंगा बालां चे डेंडर वाइड विच कीड़ा लगया है बाल चाट देने टोट देने उमर तो पहला सफ़ैद हो रहे है उन्हाद पता लगा देदा सिर्फ एड़ा सुच्छों कि दिस्मेल लाओ दिया यहीं है वहीं मैडिसन है वाइरस उन्हों खतम कर दिया कीड़ेश मार दिया जिम्हें लोकी की है प्याज खानगे नमक लगा देने लिए निम्बू लगा देने मैंके स्वाधली उता कर लो पर प्याज हमेसा कच्छा खाना चाहिए और तुसी एक च प्रेशर देजिडे मरीज उन्हाद बहुत गुड़ है उन्हाद देली मैं करना ना कच्छा प्याज खाना हर्दया रोग जिनना भी दिल दियां बिमारियां आटरीस नू खोलन वास्ते पॉप जी गुड़ है तुसी प्याज दा रास काड़ लो उन्हों तुसी थोड़ा ज प्याज खान देया ना कच्छा उन्हान नू कदी जल्दी तो जल्दी बुखार तक नहीं चड़ता है सश्रिकाल मैं हां तुह डेनाल जास्परित आज एक बहुत छोटे जे टॉपिक ते गल बात करन जा रहे हैं टॉपिक शोटा पर उदे गौन बहुत जादा ने आज हर एक सब्जीदे विच पेंदा है कच्छा वी असी सलाद तोड़ते खाने आज ओस्दे बारे गल बात करांगे वो सारे लोग सारे लोग तकरीवन हर कोई खानदा है पर इदे बैनेफिट की है वो शाय तो और नहीं पता होगे गल बात इसे बारे करांगे किदा हाना चाहिएदा है केड़ा तरीका वदिया है की की गोणने वो सारी गल बात कर देया सब्सक्राइब बहुत बहुत स्वागत है जी और जिनने भी दर्शिक साड़ प्रोग्राम देख रहे है उननानों मेरे बलों बहुत ही प्यार परी सस्रीकाल जी नमस्कार सर प्याज दी गल प्याज अन्य एंटीयक्सीडेंट है और ईधर बिना हर सब्ज स्थे रइकिरा अन्य और हर एंसाने इंगल रहे है जीदा प्याज रै expos ceux कर तो जिड़े कैंसर दे पेशेंट आगर हो ता प्याज दा रस लेक एक चममच डेली उन्हों देना शुरू कर दो ता उन्हों एदा जिड़ा बेनिफिट होना उन्हों तुसी सोच भी नी सकते मतलब जिड़ा प्याज दा रस है कला उनू तुसी दहीं दे मैश कर लो चंगी तरह एक चांचा ओ एक चांचा दे मैश करके बाला दिया जड़ां तक लाओ मैं करना बालां चे डेंडर्फ है बालां दे विच कीडा लगया है बाल चाट देने टोट देने उमर तो पहला सफैद हो रहे है उन्हा दे विच तुसी लगाओगे ता तुन्हों पता लगूगा सिर्फ इना सुचो कि इदी समेल लाओ दिया इदी समेल नहीं है वो ही एक मै सब्सक्राइदा और तुसी इक चीज में हो दर्दा प्याज जड़ाइगा पाचन के रहा नू बहुत बादिया ठीक जिना नू पो ककट लग दियो है रोटी दिना प्याज खाओ खुल के काओ तुसी देखोंगे चंद दिना दे विच पो खुल जान दिया बहुत बादिय सब्सक्राइब। कुल आपने वारे फिर गाल करांगे बहुत रहें चीज जाने नहीं तो तुसी को गवेल साल जुमान बें चल लाग जाने आपा अज कोई एदांदी गाल लिए करनी आपा उगाम करना जड़ा अपनी किचन पर फाइदा के मेला एड़ा तुछी प्याज दारास कड लो अनु विचे थोड़ा अध्रक दा रास पालो उन्हों चंगी तरह गरम कर लो उद्धोबाद उन्हों तुसी सिर्फ चम्मच देनाल खाना है सिर्फ पीना तुसी देखोंगे थोड़ा जेड़ा तो डसेर दोगदा रहें दा माईग्रेन हुंदा अटैक हुंदा दमाग दे उत्ते वो चीज खत्म हो जोगी फिर जिनने भी दे सेतली बेनिफिट ने वो शायद मैं उन्हें शब्दा ची तो न दस नहीं पाऊंगा फिर कई लोग कानू आईरंदी काट है बोडी दे बिच आईरंदा सब तो वदी अस्रोत है प्याज पूंका वाला प्याज जिड़ा वास्ते वह इन्हाज वदी है जिनना लोग कानू कहते ना पेट गया साय एसिडिटी या जलन हुंदी है उन्हाज वास्ते पूंका वाला प्याज जिननों सी कह लिए कि फ्रेश प्याज वो पूरा रिजल्ट करता ते उधे ना तुसी पूरा फैदा ले सकते हूं और जिए रेगुलर कान दे क्योंकि इन्हें किसे तरह भी बाडी चे वीकनस निया तुसी देख्यों जिए लोग की प्याज खान दे ता मोटे नियूंदे जिए लगादार खान दे रेगुलर मटापा निया उदा फिर उधे लड़ किया प्याज नू रेगुलर जिए रुट प्याज वारे गल्ला कर दे कर दे मेरे मूँच भी पानी आ रहा है तुड़े भी आ रहा होगा प्याज जिए लगा है वो इंडिया के पैनी फिट्टड है तुसी सोच भी नी सकते मालों जे तुसी अज जिए देख रहे हो ना कि लाइफ दे बिच अगर अपा सिलिम फिट चुस्ती रहोगी फृतिला रहोगा और दमाग भी ओदा तेज रहोगा अखावी तेज रहांगी आप यह प्याज देवारे जिन्ने में गुन दसूंगा उन्ने ही थोड़े या इनू खान दा इड़ा तरीका जिमें लोग की बेशन चले बेड़के पकॉड़े बना लें चाहिए पयाज देट रहें था इस यह बन्याज देट रहेंगे लोगा इस सम्झेल भी एंटी आक्सिडेंट है इतो नूंख कैंसर तो बचाएगा हाट दी प्रॉब्लम तो बचाएगा ब्लड़ प्रेशर तो बचाएगा जिन्हीं भी तो अड़े मलों कैलों की थकावट रहने हैं जलन रहने हैं पैरांच अग निकल दी रहने हैं डाइबिटिक पेशेंट रही तक राम बाना कमाल दी चीज़ है प्याज बसे नूँ खान दी थोड़े यह तरीका है तुझी मेरे को ले जदो भी वाटसेप करोंगे वाटसेप दे विचे जरूर सवाल पादे हो कि गोल सब इदा खान दा तरीका है उ मैं कमे खाना अब दे वरे इन्ना के दसेखरो भी मैं फलाणा मेरा शेर फलाणा ते आब नू बिमारी है की मैं प्याज खावा की ना खावा ज़िखामा ता मैं कमे खामा तो नू दुझी जवाब होगा पर ला सुवाल ठीक कर लूँ न गोल सब एक कमे खाना उन मैं कादली दसा मैंनो तोड़ी उमर भी नी पता किनी है तुड़ा एब नी पता तुसी फीमेलो कमेलो तुसी सारा लिखा करो फिर तुसी देखो ता नूता डेमताब के जवाब होगा और रिना स्टी के जवाब होगा कि तुसी काओंगे वक्या पाद में आज तक मैं फान खाना रहा न वा फ्राषा에서 नइसे नी पता हो भे तो बाड़ी नो की प्रावल्म ने नी सकती तुसे जंदःगी पारता रुगा ना बैक पेन, ना लो पेन, ना शूगर, ना डाइबटीज, पता ही लगना तो लो भमारियां की हुं दियाने, तो इस करके हाई ब्लाड प्रेशर तो बचो, उतो बचान बास ते प्याज तो डी मदद करूगा, कि में खाना, किन्ना खाना, अब दा नाम दसो, उमर दसो, शे 272, सेक्टर, चुताली, डी, सौंबार तो लेके, शनी वार तक, सिरफ बीर बार नो मैं नी मिलूँगा, सौंबार तो लेके, शनी वार तक, सुवेरे दस बजे तो, छे बजे तक, फोन मिले ना मिले, कुई चके ना चके, सिद्धा आ सकते हो, आगे अपना टोकन लो, अप से नूँ खाली नी जाना पेंदा, पर एजरूर है कि जदो भी आउना, जे फोन नहीं भी मिला, सिद्धे आ सकते हो, 372 नंबर शोरूम है, चुताली, डी, अपना सेक्टर है, चंडी गर दे मिच, सुवेरे 10 बजे उपन हो जन्दा, टोकन जेडा सी 8 बजे देना शुरू क कर देना, 10 बजे तो सिटिंग हो जन्दी है, डॉक्टर जी सारे हैंदी, ते उस तो भाद तुसी शाहन नूँ पांच बजे तो पहला पहला सी सारे पेशेंट आनू, तक्रीबन तक्रीबन फ्री कर देना, 10 तो पांच जेडा सद्धा टाइम है जी, और तुसी कदी भी आ स कार, सुझी जेकर तुहाड़ा भी कोई सुवाल है, तो दुसी कमेंट बॉक्स वे चुई दा सकदें, तो स्क्रीन ते फ्लैश नंबर ते कॉन्टेक्ट कर सकदें, और फिस जड़ा है इत्थे भी तुसी विजिट कर सादें, जेख दिरो साड़ चैनल में दियो इजाजत, सुझी अका.